Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मैं आपके सामने फिर से कुछ कुछ नए टिप्स, नए हैक्स एंड कुछ डीआईवाई लेकर आई हूँ। तो आज हमारा सबसे पहला डीआईवाई है ये। तो ये मैं क्या बनाने चल रही हूँ, आप मेरे वीडियो में अंत तक बने रहे, आपको पता चल जाएगा कि मैं ये क्या बना रही हूँ, जो कि हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, जो वॉलपेपर आते नहीं है, उसका ये उस इसी के अंदर ये उसका ये कवर है, तो इसी के अंदर वो आता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसका मैं कुछ ऐसा डीआईवाई बनाऊँ जो कि काफ़ी हेल्पफुल और बहुत यूजफुल रहेगा। तो इसको मैंने बीच से मार्कर कर लिया, फिर उसके बाद मैंने इसको काट दिया है साइड से, और फिर इसके जो ये रैपर वगैरह इसको मैं निकाल दूँगी। और फिर उसके बाद फिर चलते हैं इसका मैं क्या बनाती हूँ, आप लोग ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, इसको जब भी आप कटिए कटर से तो बहुत ही आसानी से, और इसके जो ऊपर ये सब कवर वगैरह जो डिलीवरी सीट जो नाम वगैरह था ये सबको हटा दीजिएगा, और इसको साइड से दोनों तरफ से किनारे से इसको बराबर आप कर लीजिएगा। तो फिर फ्रेंड्स, इसको कवर करने के लिए मैंने यहाँ पे वाइट चार्ट पेपर लिया है। आप किसी भी कलर का चार्ट पेपर ले सकते हैं। आप चाहे तो सीट मास्क जो गिल्टर वाला आता है आप उसका भी यूज कर सकते हैं। आप चाहे तो कॉटन कपड़े वगैरह जो आपके पास हैं तो आप उस वो भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये चार्ट पेपर का ही यूज किया है जो कि बहुत ही ठीक था, और मैंने इसको टेप की हेल्प से इसको लगा दिया है। अब यहाँ पे मैंने दोनों साइड से थोड़ा डिज़ाइन देने के लिए ये रेड कलर का सेलो टेप यूज कर रही, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं, आप कुछ भी डिज़ाइन वगैरह बना सकते हो, आप चाहे तो लेस वगैरह लगा सकते हैं। और फिर यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने ये लिया है दियाली एक, तो इस दिवाली इस दियाली पर मैं खूब ढेर सारा फेविकोल, आप चाहे तो गन ग्लू की हेल्प से भी आप इसको स्टिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फेविकोल की मदद ली है। तो यहाँ पे खूब ढेर सारा फेविकोल लगाकर फिर मैंने जो बनाया है इसको स्टिक कर देंगे। फिर इसके कुछ देर इसको हम फ्रेंड्स छोड़ देंगे ड्राई होने के लिए। और फिर जब ये ड्राई हो जाएगा तो फिर देखिए इसका क्या हम यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये ड्राई हो गया। अब मैं इसके ऊपर इसमें चूड़ियाँ डाल रही हूँ। तो ये हमारा एक बहुत ही अच्छा सा स्टैंड रेडी हो गया है चूड़ियों का। तो आप इसको कहीं भी कवर्ड या फिर जहाँ आपका ड्रेसिंग टेबल एरिया है आप वहाँ पर भी आप इसको ईजिली रख सकते हैं।
तो आप ये देख सकते हैं, बहुत ही ये टच से मस नहीं हो रहा। अगर आपके पास दियाली नहीं है तो आप जो केक का नीचे का पोर्शन नहीं होता, आप उस उस पर भी इसको आप स्टिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चूड़ियों का स्टैंड तो बन गया, लेकिन अब ये गंदी भी हो सकती हैं। तो मैंने क्यों ना सोचा इसको एक प्लास्टिक का ये मैंने बोतल लिया है पानी वाला, तो मैं इसने इसका नीचे के हिस्से को काट कर फिर अब इसको मैं इसके ऊपर इसको ऐसे रख दूँगी। तो ये हमारे चूड़ियों का जो स्टैंड है ये बिल्कुल भी मतलब गंदा भी नहीं होगा और ये बहुत ही अच्छे से ये हमारा एक जगह आप इसको आराम से कहीं भी आराम से रख सकते हैं। ये देखिए, और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये हमारा आप इसको ऑर्गेनाइज चूड़ियों को काफ़ी ढेर सारी चूड़ियाँ इस पर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो मैंने ये साइड में इधर यहाँ पे रख दिया है, जहाँ पर मैं चूड़ियाँ वगैरह रखती हूँ अपने कबर्ड वगैरह में। I hope को मेरा आपको ये ऑर्गेनाइज़र पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र की तरफ। तो फ्रेंड्स मैंने तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का बोतल लिया हुआ है और फिर मैंने इसको मार्कर से मार्क कर लिया और फिर इसको ये देखिए मैं कट कर रही हूँ। ये जो ये जो ऑर्गेनाइज़र बन रहा है ये भी हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल है और इसका यूज़ तो हर घर में कर सकते हैं आराम से। और जो चीज़ के लिए ऑर्गेनाइज़र हम बना रहे हैं वो हमारा अच्छे से इसमें सेफ रहेगा और उसको झंझट नहीं होगी रोज़ साफ़ करने की। तो आप देख सकते हैं मैंने बीच से इसका पोर्शन काटने के बाद फिर साइड से काट दिया ऊपर से। अब यहाँ पे जो हमारे घर में छोटी-छोटी सॉस की चटनियों की जो बाउल वगैरह नहीं होते हैं कांच की या स्टील की, तो उसको हम इस तरीके से रख देते तो अक्सर वो गिरते रहते हैं या तो फूट जाते हैं, गंदे भी हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप छोटे से बोतल में आप इसको सेट करके रख सकते हैं और इस पर कोई गंदगी नहीं बैठेगी और आपको रोज़ रोज़ इसको साफ़ करने का झंझट भी ख़त्म हो जाएगा। इस तरीके से आप इसमें ढेर सारी बाउल वगैरह छोटी-छोटी रख सकती हैं। अब फ्रेंड्स बारी आती है बेलन को कैसे साफ़ रखा जाए, क्योंकि ये तो खुले होते इसको हम साफ़ बार बार कर नहीं सकते हैं और इसमें कभी भी कोई भी कीड़े चल सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास चूड़ी का बॉक्स है तो आप इसको इसके अंदर रख सकते हैं और इसमें बहुत ही ईजिली ये आ चुका है। और ये जो इसका ट्रांसपेरेंट कवर है इससे पता चल रहा है हाँ इसमें हमारा बेलन रखा हुआ है। तो आप इसको kitchen में कहीं भी आप इसको अच्छे से रख सकते हैं, ये ज़्यादा जगह नहीं लेगा और बहुत ही कम जगह में ही हमारा ये ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गया है बेलन का। I hope friends आपको मेरा ये वाला ऑर्गेनाइज़र भी पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र की तरफ या टिप की तरफ आप कह सकते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ये देखिए एक बोतल लिया है छोटा सा, उसको कट कर लिया अपने फिंगर के अराउंड ही इसको मैंने, ये देख सकते हैं आप। तो ये हमारे फिंगर का हेलमेट बन रहा है। सर का तो हेलमेट बनता था, अब फिंगर का भी हेलमेट हम बना रहे और ये साइड से हम दोनों तरफ चाहे तो आप गैस पर कोई चाकू वगैरह गरम करके उससे भी इसका मतलब होल कर सकते हैं, या चाहे तो आप नाइफ कटर से। तो मैंने नाइफ कटर की हेल्प से इसको होल कर लिया और यहाँ पे मैंने रिबन लिया है और रिबन को मैंने काट दिया और फिर एक साइड से गट्ठी लगाकर फिर दूसरे साइड में डालकर गट्ठी हम लगा लेंगे। तो इससे क्या होता है, अगर ये फ्रेंड्स अगर ये नहीं जा रहे तो आप पेन के भी हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें पेन की हेल्प से ही इसमें इस रिबन को डाला ताकि हमारा आसानी से इसमें चला जाए। और ये देखिए मेरा बेटा बहुत परेशान करता है जब भी मैं कुछ डीआईवाई बनाती हूँ तो। और ये देखिए हमारे फिंगर का बन गया ये हेलमेट। तो ये हमारा बन गया सेफ्टी, क्योंकि अगर अक्सर हम कुछ काटते हैं फ्रेंड्स हमारी उंगलियों में चोट वगैरह लग जाती है तो नाइफ़ से, तो ऐसे हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से इसको हम फिंगर में अपने पहन कर फिर उसके बाद हम जो कटिंग करनी होगी हम कटिंग इसकी करेंगे। और हाँ, जब भी आप काटिए इसे राउंड राउंड शेप में अपने फिंगर के अकॉर्डिंग काटिएगा ताकि वो अच्छे से हमारे फिंगर में फिट हो जाए। अगर आपके पास रिबन नहीं है तो आप मोटे धागे का भी यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट टिप है, तो आप देख सकते हैं हम अक्सर क्या करते हैं मिक्सी में गरम गरम ये प्याज और टमाटर का पेस्ट बना नहीं सकते हैं, उसके लिए हमें वेट करना पड़ता है कि ठंड हो जाए। तो हम क्या करेंगे, हमारा चॉपर सबसे बेस्ट है। आप चाहे तुरंत कढ़ाई से निकालिए, इसमें डालिए और तुरंत आपका इसे पेस्ट भी बन जाता है और हमें वेट नहीं करना पड़ेगा कि ये ठंड हो तो फिर उसके बाद हम इसको मिक्सी में पीसें। तो फ्रेंड्स इसलिए हम चॉपर का यूज करेंगे तो हमारा इसमें काफ़ी अच्छे से पेस्ट बन जाता है। तो फ्रेंड्स I hope कि ये टिप भी अच्छा लगा। अब चलिए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। तो फ्रेंड्स अक्सर हम मार्केट से जब भी पनीर वगैरह ले आते हैं तो वो चिपकती है, तो इससे हम कैसे पता चल करें कि ये पनीर ओरिजिनल है या नकली है। तो अगर आपकी पनीर कढ़ाई में चिपकती है तो समझ लीजिए वो पनीर शुद्ध नहीं है, और जो नहीं चिपकती समझ लीजिए वो पनीर शुद्ध है। तो मेरे यहाँ पे पनीर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है और ये हमारी पनीर मतलब ओरिजिनल है। तो इस तरीके से आप पनीर में असली और नकली की पहचान कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope को मेरे आज के सारे वीडियो पसंद आए होंगे। तो फ्रेंड्स फिर से मिलती हूँ आपके साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मैं फ्रेंड्स आपसे विदा लेती हूँ। Okay friends, bye.